नमस्कार साथियों साथियों इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि दाखिल खारिज कैंसिल करवाने की लास्ट समय सीमा क्या है। और यहाँ पे मैं कुछ कोर्ट ऑर्डर्स और आपके लिए एप्लीकेशन भी रफली जो मैं लेके आया हूँ, ठीक है जी। देखिए यहाँ पे दो कोर्ट ऑर्डर्स लेके आया हूँ जिनसे आपको पता चलेगा कि आप कब तक कैंसिलेशन करवा सकते हैं दाखिल खारिज का। और पुनर्स्थापन प्रार्थना पत्र रेस्टोरेशन के बारे में भी मैं आपको बताऊँगा। और देखिए आप कोई भी बेहतर कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप कोई ज़मीन के डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाह रहे हैं या आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हो उसका डॉक्यूमेंट चेक करवाना है कि ज़मीन विवादित तो नहीं है, तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथियों साथियों सबसे पहले आप ये आदेश पढ़िए, ठीक है। जिला आगरा के पुनर्स्थापन प्रार्थना पत्र धारा पाँच, ये धारा पाँच होती है लिमिटेशन एक्ट की धारा पाँच, जिससे क्या होता है, देखिए जैसे मान लीजिए किसी चीज़ की लिमिट है तीन वर्ष कैंसिल करवाने की, आप तीन वर्ष से लेट हो गए, चार वर्ष हो जाती है, तो धारा पाँच का लाभ दे सकता है कोर्ट आपको, ठीक है। इसके लिए कोई बात नहीं, माफ़ किया, आप आइए, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा है शपथ पत्र दिनांक दस चार दो हज़ार चौबीस को न्यायालय में पच्चीस पाँच दो हज़ार चौबीस को प्रस्तुत किया गया रेस्टोरेशन प्रार्थना पत्र दाखिल खारिज कैंसिल करवाने के लिए, ठीक है। इसके आधार पर प्रारंभ हुआ जिसमें अन्य उल्लेख करे हुए प्रार्थना की उक्त बाद में पारित बंधक भूमि एक पक्षीय आदेश दिनांक सात दो हज़ार अठारह, यानी कि साथियों अट्ठारह में किसी ने दाखिल खारिज करवा लिया था ये, ठीक है, अट्ठारह का चौबीस में दिया गया, ठीक है ना। तो देखिए विविध आवत गुण दोष के आधार पर आदेश पारित किया जाता है जिसमें प्रार्थी को न्याय मिल सके, ठीक है। धारा पाँच का लाभ मिला और कोर्ट ने कहा भाई प्रार्थी को लाभ मिल सके। देखिए यहाँ पे समन जारी किए गए, विद्वान अधिवक्ता को सुना गया, अवलोकन किया गया। आदेश दिनांक सात बारह दो हज़ार एक पक्षी आदेश है और विवादित भूमि बंधक है। ऐसी स्थिति में आदेश दिनांक सात बारह दो हज़ार अठारह निरस्त किया जाता है, वाद पुनर्स्थापन किया जाता है। यानी कि साथियों 2018 का दाखिल खारिज स्पष्ट रूप से कैंसिल हो गया और वाद पुनर्स्थापन रेस्टोर हो गया, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि छः साल पुराना दाखिल खारिज कैंसिल हुआ। अब देखिए और मैं दिखा रहा हूँ बहुत पुराना दाखिल खारिज, ठीक है। अब देखिए साथियों यहाँ पे एक दूसरा मैटर है, ठीक है। ये मैटर साथियों 2008 का है, ठीक है ना, 2008 का, 2008 को बैनामा हुआ था, ठीक है। लेकिन जिसने बैनामा किया था उसने साथियों दाखिल खारिज नहीं करवाया, करवा पाया था। मैं थोड़ा सा मैटर समझा दूँ। देखिए कोई भी आप बेहतर कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा मिल जाएगा, ठीक है। देखिए इसमें क्या हुआ था इस मैटर में वो आप समझ लीजिए। और दाखिल खारिज बेहद ज़रूरी है, अगर आपकी ज़मीन का दाखिल खारिज नहीं हुआ तो आप यकीन मानिए ज़मीन कभी भी जा सकती है। इसमें क्या हुआ था, ए ने जो है वो बी को 2008 में किया था, ठीक है, 2008 में बैनामा। अब इसने दाखिल खारिज करवाया नहीं पाया, ठीक है, दाखिल खारिज नहीं करवाया। ए ने क्या किया, फोर्जरी से 2019 में फिर बेच दिया एक को, उसने दाखिल खारिज करवा लिया। अब 2008 वाले ने आपत्ति लगाई 2023 में कि महोदय इसने गलत दाखिल खारिज करवा लिया, वो भी दाखिल खारिज कैंसिल हुआ। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ।
यहाँ पे आप देखेंगे श्रीमती इन्होंने जो है पूरा मैं नाम हाइडन करके रखा है। पुनर्स्थापन प्रार्थना पत्र दिनांक बारह सात दो हज़ार इक्कीस के आधार पर प्रारंभ हुई। प्रार्थी द्वारा अपने पत्र प्रार्थना पत्र में उल्लेख किया गया कि प्रश्नगत भूमि प्रभावित पक्षकार है। वादोक्त में एक पक्षी कार्रवाई करने जो है बाईस छः दो हज़ार उन्नीस को विधि एवं तथ्यों के विपरीत, यानी कि दो हज़ार उन्नीस को इसका दाखिल खारिज हो गया था, निरस्त करने हो गया। दूसरी पार्टी जिसने खरीदा था डबल रजिस्ट्री वाला, उसने दाखिल खारिज करा लिया था। इन्होंने कहा वादग्रस्त भूमि जो है गाटा संख्या पंद्रह चौंतीस, ठीक है, बैनामा विक्रेता दिनांक आठ एक दो हज़ार आठ को प्रार्थिया के हक में हो चुका है। ऐसी स्थिति में विक्रेता को पुनः बेचने का अधिकार नहीं है। और उन्होंने जो है जो है दो हज़ार लगभग तेईस में, ठीक है ना, दो हज़ार तेईस में, ये वो तारीखें हैं जो ऑर्डर फाइनल ऑर्डर आया वो दो हज़ार तेईस में आया, ठीक है ना। तो देखिए दो हज़ार आठ वाले ने दो हज़ार तेईस में जाके दाखिल खारिज कैंसिल करवा दिया है, ठीक है ना। तो ये आप सब देख सकते हैं। और देखिए सबसे ज़रूरी मैं एक चीज़ यहाँ पे बताऊंगा, अब आपको एप्लीकेशन भी बताऊंगा कि एप्लीकेशन कैसे लिखें, हम लोग कैसे दे देते हैं रफली। और देखिए अगर आप जूनियर एडवोकेट हैं या बिना वकालत के, बिना एलएलबी के बेहतर वकालत सीखना चाहते हैं, जैसे नए कोर्ट ऑर्डर्स, ड्राफ्टिंग, एप्लीकेशन वगैरह, स्टे वगैरह, कमेंट्स में प्रश्नों के जवाब मिलेंगे आपको वीडियोस में, स्पेशल वीडियो आदेश जो है वो P D P D F सहित आपको वीडियो में समझाया जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन के। तो अभी आप जाइए फिफ्टी नाइन रुपये में इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। अब देखिए जैसे मान लीजिए ये 2012 में एक आदेश हो गया था हमारा, हमारे पार्टी का, ठीक है, 2012 में। अब वो 2024 में मेरे पास आए, ठीक है, यानी कि लगभग साथियों बारह साल बाद, ठीक है। तो मैंने क्या कहा, महोदय विनम्र निवेदन है कि वाक्त में पारित एक पक्षी आदेश दिनांक फोर फाइव दो हज़ार बारह बिना सुने एवं बिना सूचना के पारित कर दिया था। ये देखिए हमने हाथ से इसलिए लिखा है, हम हाथ से लिख के जो है ये टाइपिस्ट को भेजेंगे, वो टाइप करके तब हमें देगा, ठीक है। तो वो रफ रफ कॉपी है ये, जिससे मेरी सख्त हक तलफी है और बहुत बड़ा नुकसान है। उक्त आदेश में पूर्ण जानकारी बिना, मुझे कोई भी पूर्ण जानकारी के बिना लेखपाल दया ने फर्द खतौनी प्राप्त करने पर हुई है, ठीक है। और तुरंत बिना देरी किए जो है हम रेस्टोरेशन दे रहे हैं, मैंने कोई जानबूझकर देरी नहीं की, धारा पाँच का लाभ दें, ठीक है। एक चीज़ साथियों और, अगर आप कोई भी बेहतर कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं आप मुझसे, ठीक है, या मान लीजिए साथियों आप कोई डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाह रहे हैं तो बेहतर लीगल एडवाइस ले सकते हैं। और बाकी आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं ओनली फिफ्टी नाइन रुपये में। अगर आप नए वकील हैं या बेहतर वकालत सीखना चाहते हैं तो काफ़ी काम में आएगा, स्पेशल वीडियोज़ देख सकते हैं। धन्यवाद।